ये मैं लेकर आ गई हूँ dalpitthi का फुल वीडियो। dalpitthi बनाने के लिए हम अरहर दाल लेंगे और दाल को अच्छे से धो लेना है। उसके बाद पानी गर्म करके इसमें दाल को डाल देना है। फिर डालेंगे नमक और हल्दी और बिल्कुल थोड़ा सा सरसों का तेल। ढककर दाल को पकाना है और तब तक तैयार कर लेंगे पिट्ठी। पिट्ठी बनाने के लिए आटा को जैसे रोटी के लिए हम गूंदते हैं उसी तरह से गूंदना है और फिर गोल गोल बेल कर इसे पिट्ठी का शेप देना है। आप अलग-अलग शेप का बना सकते हैं और आसानी के लिए आप एक बड़ा रोटी बेल कर इस तरह से ग्लास या किसी चीज़ की मदद से काट कर भी बना सकते हैं। उसके बाद हम जब दाल थोड़ा पक जाए उसके बाद पिट्ठी को इसमें डाल देना है। ढक कर पकाना है कुछ देर, फिर चेक करना है। जब पिट्ठी बिल्कुल अच्छे से पक जाए तो इसमें छौंक लगा देना है। यहाँ पर हमने लहसुन और सरसों तेल का छौंक लगाया है। उसके बाद हम तैयार करेंगे इसके साथ खाने वाली चटनी, जिसे कुटकी भी कहते हैं। तो इसे बनाने के लिए सूखा लाल मिर्च को एक कढ़ाई में भून लेना है। उसी में डालना है लहसुन छिलके के साथ, उसे भी भून लेना है। भुनने के बाद जो सूखा लाल मिर्च है इसे ग्राइंडर में पीस लेना है या आप चॉपर में भी चॉप कर सकते हैं। और उसके बाद लहसुन को छील कर इसे कूट लेना है, किसी भी चीज़ की मदद से, चाहे बेलन की मदद से या वैसा किसी चीज़ से कूट लेना है। उसके बाद उसमें डालना है नमक और सरसों का तेल, उसे मिक्स करना है। उसमें डालना है पिसा हुआ सूखा लाल मिर्च और उसे सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। कई लोग हरी मिर्च की चटनी और अचार के साथ भी सर्व कर सकते, करते हैं। आप को जो पसंद आए आप उसके साथ खा सकते हो। अचार तो बहुत अच्छा लगता है इसके साथ। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अपनी रिव्यू शेयर करें कि कैसा बना और आपको कैसा लगा। ऐसे ही और रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें।